आईपीएल 2022 के बाद जब अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के लिए टीम इंडिया एक बार फिर इकट्ठा होगी, तब हमारे खिलाड़ियों के पास सांस लेने तक की फुर्सत नहीं रहने वाली है। मिशन T20 वर्ल्ड कप को ध्यान में रखते हुए बीसीसीआई एक के बाद एक सीरीज कराने की योजना बना रहा है, जहां पहले भारतीय टीम को आईपीएल के बाद साउथ अफ्रीका से घर पर पांच मैचों की T20 सीरीज खेलनी है। इसके बाद मेन इन ब्लू को दो T20 मैचों के लिए आयरलैंड का दौरा करना है, फिर वहीं से इंग्लैंड और बाद में वेस्टइंडीज दौरे पर टीम इंडिया जीत का परचम लहराने जाएगी। और अब इसी कड़ी में एक नई सीरीज को भी शामिल कर लिया गया है। दरअसल विदेशी दौरों को समाप्त करके लौटने के बाद टीम इंडिया के लिए ऑस्ट्रेलिया की नई चुनौती इंतजार कर रही होगी और क्रिकेट के फैंस के लिए क्रिकेट का डोज सालों साल चलता ही रहेगा। भारत और ऑस्ट्रेलिया की जंग जब भी होती है, कांटे की टक्कर देखने को मिलता है। ऐसे में दोस्तों आइए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं आखिर इस क्रिकेट सीजन में कब होगी भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच भिड़ंत और इस मुश्किल चुनौती से निपटने के लिए कैसी दिख सकती है भारतीय टीम की तस्वीर। इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। दोस्तों मौजूदा T20 फॉर्मेट की वर्ल्ड चैंपियन टीम ऑस्ट्रेलिया इस साल भारतीय टीम को कड़ी चुनौती पेश करते हुए नजर आ सकती है। अपने देश में होने वाले T20 वर्ल्ड कप की तैयारियों के लिए ऑस्ट्रेलिया की टीम ने भारत से क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट में दो-दो हाथ करने का फैसला किया है, जिसके बाद भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच इस साल तीन मैचों की T20 सीरीज का आयोजन किया जा सकता है। आपको बता दें ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम इस साल सितंबर में भारत का दौरा कर सकती है, जहां कंगारू टीम टीम इंडिया को T20 सीरीज में कड़ी चुनौती देते हुए नजर आएंगे। ऑस्ट्रेलिया की वेबसाइट फॉक्स स्पोर्ट्स के हवाले से ये खबर निकलकर सामने आई है, जिसके रिपोर्ट में कहा गया है कि ऑस्ट्रेलिया जिम्बाब्वे और न्यूजीलैंड के खिलाफ घरेलू सीरीज खेलने के बाद सितंबर में भारत में तीन T20 मैच खेलेगी। इसके बाद कंगारू की टीम वेस्टइंडीज और इंग्लैंड के खिलाफ भी व्हाइट बॉल सीरीज खेलते हुए नजर आएंगे। यानी भारतीय टीम के खिलाड़ियों को आराम फरमाने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिलने वाला है। हालांकि वर्ल्ड कप की तैयारियों के लिहाज से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज खेलना भारतीय टीम के लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। अगर भारत उन्हें अपने घर पर वर्ल्ड चैंपियंस को पछाड़ने में कामयाब हो जाती है तो ये टीम का हौसला बुलंद कर देगा। ऐसे में एक कांटे की टक्कर के लिए बीसीसीआई और सिलेक्टर्स इस बड़ी सीरीज के लिए शायद ही कोई एक्सपेरिमेंट करेंगे और उसी टीम को चुनते हुए दिखाई देंगे जो इसके बाद T20 वर्ल्ड कप में भी हमें खेलते हुए दिखाई दे सकती है। इसमें ओपनिंग स्लॉट के लिए कप्तान रोहित शर्मा के साथ उप कप्तान केएल राहुल और ईशान किशन को टीम में शामिल किया जा सकता है। वहीं मिडिल ऑर्डर की जिम्मेदारी विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव और श्रेयस अय्यर के कंधों पर रहेगी। वहीं विकेटकीपर स्लॉट के लिए आईपीएल के फॉर्म को देखते हुए अगर सिलेक्टर्स दिनेश कार्तिक को T20 वर्ल्ड कप में लेकर जाना चाहते हैं तो उन्हें अभी से मौके दिए जाने की जरूरत होगी। इसके अलावा ऋषभ पंत के फॉर्म को भी देखते रहना होगा कि उनका बल्ला किस तरह से चल रहा है। वहीं ऑलराउंडर्स में हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा को शामिल किया जा सकता है, क्योंकि फिलहाल T20 वर्ल्ड कप के लिए ये दोनों रेस में बाकियों से काफी आगे हैं। उधर गेंदबाजी की बात करें तो जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी के चुने जाने पर कोई सवाल नहीं है। अगर ये दोनों गेंदबाज फिट हुए तो ऑस्ट्रेलियाई सीरीज में भारतीय टीम की गेंदबाजी अटैक को लीड करते हुए नजर आ सकते हैं, जबकि स्लॉग ओवर स्पेशलिस्ट हर्षल पटेल तीसरे तेज गेंदबाज की भूमिका अदा कर सकते हैं। और क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मुकाबले भारत में होने हैं, ऐसे में चहल के साथ कुलदीप यादव को एक साथ भारतीय टीम में शामिल किया जा सकता है। दोनों ही खिलाड़ी आईपीएल में काफी जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं और इसकी पूरी संभावना है कि फिर से कुलचा की जोड़ी को भारत की मुख्य टीम में शामिल कर लिया जाएगा। तो दोस्तों, आपके हिसाब से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ किन खिलाड़ियों को मिलना चाहिए खेलने का मौका? अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।